खस राज्ये को बिगटन पछी कर्णाली प्रदेश मा एक सक्ती साली डोटी राज्ये को उदे भायो तर अठारों सताब्धी को मध्यतिर आई पुग्दा डोटी राज्ये को पतन हुन गई बजां एक चोतंत्र राज्ये को रुपा इस्तापित हुन गई एसरी 22 राज्ये हरुमा पसिमी नेपाल को एक सक्ती साली राज्ये को रुपा बजां को उदे भायो लेखक तथा इतियास कार अरुका अनुसार चोतंत्र बजां राज्ये का प्रथम राजा कल्यान सिंग थिये राजा कल्यान सिंग पसि क्रमसा, अमबर सिंग, समपुन्धर सिंग, रगुनाथ सिंग, इंधर सिंग, घजरा सिंग, भोभिंद सिंग रविक्रम भाधूर सिंग बजां कार राजा बाय विक्रम बादुर सिंग पची जय प्रिथिवी बादुर सिंग ले राज गद्धी समाले राजा जय प्रिथिवी बादुर सिंग को राड़ा सासक का प्रिवार चंग बैवाहिक संबंद भायकाले पनी उनी काट्वंडुमा ने बिविन्न कार्य हरुमा पेस्त रहे एती हुदा हुदै पनी उनी बजां का आधुनिक तथा विकास प्रवर्तक राजा बनना सफल भाय तर राड़ा सासक हरु संग उनको संबंद लामो समय चम टिकन सक्यना रा उनी भारतिर पलाइन भाय राजा जय प्रिभी बाधुर सिंग पलाइन भाय पचि राड़ा सासक ले उनको सत्ता खोशेर उनका भाय देबी जंग बाधुर सिंग लाई बजां राजे को जिम्मे वारी सुंपिये राजा देवी जंग भाधुर सिंग को पिक्रम संबाद 1995 सालमा मृत्तु भाय पची उनका जेठा छोरा राम जंग भाधुर सिंग बजां का राजा भाय राण जाशन कलता का बजांगी राजाले आपनो राज्ये माा 11 रुपले काम गर दे आयका थिये एस पछी बजां को स्तिती कस्तो रएयो बजां कांड कहिले घटन गयो यो कांड को बस्त बिक्ता के थियो एस बिशाय मा आजको कारे क्रम मा चप्रचा गर ने चों विश्च्वास्थ सदा जई येस कारे क्रम लाई पनी उत्ती के मन पराई दिन होने चा। आफनो गती विदीलाई अर्जा ससक्त बनाऊ दे लगे। एस्टेई नेपाल को आस्ट्रित राज्य हरु मत्दे एक बजां का राज्य का राजा राम जंग भाधूर सिंग पनी आफना पीता पुर्खाले आर्जे को मुलुक बजां अर्जा स्तुतंत्र बनाऊना चान्ते। यही भायर उनी नेपाली कांग्रेज संग केई नजी किन पुगे। विक्रम संबत 2015 साल मा नेपाल को एतिहास मा नहीं पईलो पल्ट बालिक मता धिकार को आधार मा देश्ट वित्र आम चुनाप संपन्न भायो। सो आम निर्वाचन मा नेपाली कांग्रेज ले चोतर स्तान मा विजय हासिल गरी प्रतिनिदी सवा मा दुईतियाई बवमत प्राप्त गर्न सपल भायो। यस पसी बीपी कोईराला को नेत्रितो मा निर्वाचित सरकार को गठन हुन गयो। नेपाली कांग्रेज को सरकार बने पठी नेपाल भित्र रयका आस्त्रित राजी हरको उन मुलन बारे बिविन्न समय मा संग्षत मा बहस हरु भायो। निर्वाचित सरकाले एस बारे पहिलो कदम उठायो। एककेई पटक राज्य को अस्तितो समाप्त गर्न उचित न देखी नेपाली कांग्रेज सरकाले पईलो चरण को रूपमा एस्ता राज्य भित्र रयका राज्य अदाला थरू उन मुलन गरी राश्त्रिये नियाईक इकाई को ब्यवस्ता गर्ने निर्णे गर्यो। नेपाल सरकार को यो निर्णे भय लगत्तेई तेती बेला काईम रहे को धेरेजस्तो राज्य हरूले स्विकार गरे तर बजांका राजा एसलाई मानन तैर भायनन यो सरकारी निर्णे को बीरोद गर्दै राजा राम जंग भाधुर सिंग रा उनका थोरा अर्थात युव यो राज ओम जंग भाधुर सिंग आपना समर्थक हरू सैथ कळा बीरोध मा उत्रिये। समनांतर सरकार को गठन गरे। एसरी बजांग मा भईरे को विवाट टूंगो मा पुग्न न सके पचे प्रारी तथा स्थेनाले हस्त चेप गने रणनीती अपनायो। एसरी बेश इस्तानिये रप्रारी तथा नेपाली सेना बेश ठुलो भीडनता हुन गयो। नेपाली सेना को गोली लागी ओम जंग पक्षेदर दुई जना बेक्ती हरु मारिये। करीब दुई से जना बेक्ती हरु घायते भाये। योराज ओम जंग भादुर सिंग आपना केई समर्थक हरु सैथ भारत तर्प लागे। एसरी बजाग मा निक्के ठुलो घटना घटे पसी विक्रम संबत 2017 साल मंग्शिर आट गते बारत इस्तित पिथोरा घट मा बस्ते आयकार राजा राम जंग भादुर सिंग सुटुक का काठमांडो आये। केही इतियांस कार हरु का अनुसार उनी गोपे रूप मा काठमांडो आये पसी राजा महिंद्र संग भेट गरी आपनो राजे काईम राकी दिन अनुरोद गरे। तेस पसी उनले काठमांडो मा एक पत्रकार सम्मिलन को आयो जना गरनी कारिक्रम बनाये। तरह ततकाली निपाली कांग्रेश को सरकार ले बजांका राजा राम जंग बादुर सेंग काठमांडो आयेर पत्रकार सम्मिलन गरन लाये को था पाये पसी उनलाई उनी बसकिस्तान मा नजर बंद गरियो तरह पसी उनलाई भारत तरफ दान अनुमति दियो। यो घटना भय को केहपता पसी नहीं अर्था बिक्रम संबर 2017 साल पॉस एक गते का दिन राजा महिन्द्र ले 18 महिना पहले गठन गरिये को नेपाली कांग्रेश को निर्बाचित मंत्री मंडल बिगठन गरे। येस पची बिविन्ण नेता हरुलाई पक्राव गरिनेकम अगी बढ़न गयो। पनी एस बाट अच्छुतो राण सकेना। पारे करता हरुलाई आपनो पक्षेमा पारी सो योजनाको लागी सयोग जुटावन अपिल गरे। येस पची केही संख्यामा भाडाका सैनी करू परती गरी तालीम दीन पनी सुरु गरे। एसरी सबै तयार भायता पनी राजाको उमीरले साथ नो दिये पची संगर सलाई अगी बढ़ावने अविबारा युवराज ओम जंग बादुर सिंगले लिये। येस पची बिक्रम संबा 2019 साल ताका आपना ससत्र समर्थक हरू सैथ युवराज ओम जंग बादुर सिंग नेपाल पची बजां तरफ लागे। सर्वप्रथम उनले बजांका स्थानिये बासी हरूलाई आपनो योजानाको बारेमा बताऊं दै आपनो पक्षेमा पार्ना सपल भाये। तेस पची सबै मिलेर बजांको राजदर्बार माथी नी इंत्रन काहें गरियो। आपनो राजदर्बार को सुरक्षेर्थ ओम जंग बादुर सिंगले चारेतीर हाथ अत्यार सैथ सुरक्षे कर्मी अरुत तैना अद गरे। एसरी ओम जंग बादुर चेंको नेत्रितोमा ससत्र बिद्रो हुना गईरेको बारे काट्मंडो इस्तित राजदर्बार माँ सुचना पुगियो। बिद्रो हा बिस्तारे बर्ण गई मा राष्ट्वे समकत उत्पन होना सक्ने देखी बजान को सो बिद्रो लाई नियंत्रन गर्न स्तुरक्षे स्टेनाले हत्यार उठायरने मुट्र बेड गरने निर्ने गर्यो। बिक्रम सम्भाद 2019 साल भदो मैनामा भयको सो निर्ने अनुसार भिद्रो हरुलाई कारवाई गर्न निपाली जंगी अड्डा बाट स्री स्री नात गर्नलाई आदेश दियो। आदेश प्राप्त गर्ने बिट्टे कैई स्री स्री नात गर्न का ततकालीन गणपती प्रमुक सेनानी स्री बिरेंदर प्रसात साले डोटी र बैतडी मा रहको गुल्म लाई तुरूंत कारवाई गर्न आदेश दिये। येस पची डोटी र बैतडी का गुल्म हरू अगी बर्दै जादा बजांको थरला बन्ने ठामा दुबई को भेडवायो। दुबई गुल्म पती हरूले छल्फल गरी साना साना टुकडी हरू बनाए र अगी बर्दै कारवाई गर्ने रणनी तिलाई अंतीम रूब दिये। ये समद्दे एक टोली बजांको राजदरबार तीर लागयो। राजदरबार नजिके पुगे पची उन्हेरले दरबार वरी परी ससत्र बिद्रोईयरू बंदुग तिरसायर बसे को देखे। ये देखे पची नेपाली स्टेनाले पणी राजदरबार घेरा हुगरी फाइरिंग शुरू गरे। बिद्रोई सम्व का नेता ओम जंग बादुर सिंग बिद्रोई को क्रमा नहीं नेपाली स्टेनाले चले राजदर भागन शपल बाए। येज पची ओम जंग भादुर साइध अन्ने ससत्र बिद्रोई हरु जंगले जंगल गुल्जर हुदे जुडे वन्नी स्थान मा पुगे। येहां ओम जंग भादुर ले सबै समर्थ करूलाई समेटेर नया रणनीतीमा काम गरने योजना बनाए। निपालीस चेना संग प्रतक्षे भिड़नत न गरी छकायर आक्रोमन गरने गुरिला युद्ध बारे सबैलाई सहमत गराए। चलपल को क्रम सके पशी सबै जना खाना खाना तयार भए। तर येही समय मा नेपालीस चेना नजिके आयको खबर उनियर ले प्राप्त गरे। तेस पची पाकी सकेको भादप्नी तित्तीके छाडएर उनियरू त्याहा बाट कुले लाम्टोके। ।्याहा बाट हिडेको केई समय पचिने उनियरू नान्थळा गाउमा पुगे। तेहीने उनियरले राफ बिताए। बिद्रोई हरु एका बिहाने उठेर नान्थाला बाट अगी बड़े, तर तेही केई एक स्थानी ले सेनालाई बिद्रोई हरु को बारेमा स्चुराकी दीशाय काथिये, तेस पची केही परपुग्ने बित्तिकेई उनियर को नेपाली स्टेनासंग विशन बिड़नत भयो, चो भिड़नत मा बिद्रोई हर को स्थिती कमजोर बन्न गए पची केही बिद्रोई हरु लटिना थिर भागे, तर भिड़नत को क्रम मा ओम जंग भाद सिंग को कोख मा सेनाले चलाई को गोली लागे, उनि तेही धल नपगे, उनि धले पची अन्ने सा यो दाहर को भागा गायते भायका ओम जंग भादू ले चोटलाई को ठामा आयको रगत, आफुले लगायको कपडाले रोग देई केही तल जारे, तेस भिड़नत पसात बागदै गरे का दुई जना बित्रोई हरु निपाली स्थेना दोरा समातिये, एसका साथै केई हाथ अत्यार हरु पनी ह लेको ऐसकार हरु ले ती समातिये का दुई जना ले सेना समख्षे ओम जंग भादू ले पस्पन जना बित्रोई हरु लाई हात त्यार सहित प्रती ब्यक्ती 5.5 रुपय दियेर ल्यायको बयां दिये का थिये बने उले गरे का चन। को केही तल ठूलो डुंगा को ओत लगायर केही मानिसरु बसी रहेको ठापाये। यो खबर प्राप्त गर्न साथ नेपाली सैनी करू ओसियरी साथ तेही पुगी घेरा वाले। सुरुमा नेपाली सेनाले हात अत्यार विशायर आत्मा समर्पन गर्न अपिल गर्यो। तर काहिते अवस्थामाने रहेको भायता पनी यो राज ओम जंग बाधूरले आत्मा समर्पन गर्न मानेनन। एती कईमा नेपाली सेनाले गोली चलावन सुरु गर्यो। ओम जंग बाधूरले पनी प्रतिकार सुरुप हत्यार उठावन खोजदा बैतेडी गुल्म का स्टिपाई भीम बाधूरले ओम जंगलाई गोली हानी मारी दिये। पछी अन्नी बिद्रुई हरुलाई पनी समात्यो। केई लेका खरुका अनुसार समात्ये का बिद्रुई हरुको पनी सेना द्वरा हत्या गर्यो। एसरी विक्रम समध 2019 साल असो सत्र गते का दिन दार्चुला को मार्मा लटिनात को ओधार मा युगराज ओम जंग को गोली हानी हत्या गरिये संगई बजांगी राज थंत्र पनी सदा को लागी अंते हुन गयो। कही लेखा खरुका अनुसार ओम जंग बादुर सिंग को लास लाई नेपाली सेनाले फ्यालने अनुमती दियेता पनी तहा सस्कार गर्न बने दिये न अंतता इस्तानिये मानी सरुले सामने तरिकाले तोलानी नदीमा ओम जंग को मृत शरीर बगाई दिये। एस प्रकार यूराज ओम जंग बादुर को मृतु संगय बजां को सक्रिय राज तंत्र को अंते हुन गय इतियास को एक अध्याय पनी समाप्त भयो। एस घटना पसी पने जिविते रहे का राजा राम जंग बादुर सिंग को राज पत्वी खोशियो। रा उनका भाई इस्तोरी जंग बादुर सिंग बजां का राजा भय। रवनी पसी उनका छोरा धिपक जंग बादुर सिंह लाई बजांको मानर्थ राजा बनायो बिक्रम सम्बत 2021 साल ताका बजांका राजा धिपक जंग बादुर सिंह को राजा महिन्दर की छोरी अधिरज कुमारी स्तांती राजे लक्ष्मे चंग बिभा बायो यो कारिक्रम यहार लाई कस्त लागे क्रिपया कमेंट बक्स मा लेकी पठाउन हला एस्ते रोचक्त था तथे इतिहास को लागी हिस्ट्री इन नेपाली चानल लाई सदाई बस सम्झनोस इतिहास को कुणी पनिकाल खंड बारेत पालाई सुन्न रा बुजन चान राकन भय को चाबने तला राई को कमेंट बक्स मा उलेक गन्वोर्ष हामी सो बारे प्राथ मिक्तक साथ कारिक्रम बनाऊने ने चाउन जादा जादाई एस चानल लाई लाईक, शेर रा सस्क्राइब गरदे बेल आइकन मा क्लिक गरे हामरो यो तत्थे इतिहास को बारे ज्यान प्रसार गरने लक्चलाई साथ धिनोस बन दे और को कारिक्रम मा फेरी भेटने बाचा गरदे मा सार्थक नेपाल बिदाउंचु ह ऑस्ता, नमस्कार